Hi guys, welcome to creating wealth. तो SBI card के जो है एक बार रिजल्ट देख लेते हैं। बहुत ही ताबड़तोड़ हालांकि इस बार जो है इस कंपनी ने रिजल्ट पोस्ट किए हैं और एक अच्छा खासा इनका जो है इनकम और प्रॉफिट में जो है एक अपसाइड देखने को जो है मिल रही है। तो इस बार अगर देखेंगे आप जो इनकी परफॉर्मेंस है, इनकम की अगर बात करें तो इनकम देखेंगे तो कहीं ना कहीं क्वार्टरली लेवल पे year on year and quarter on quarter के हिसाब से जो है एक अच्छी खासी इनकम में जो है ग्रोथ देखने को मिल रही है बेसिकली। एंड, uh, साथ के साथ अगर बात करें कि प्रॉफिट में कैसी इनकम है तो प्रॉफिट की भी जो है इनकम मैं आपके सामने जो है रखता हूँ। तो इनकम यहाँ पे अगर देखेंगे तो इनकम इनकी होती हुई दिख रही है 3016 करोड़ की, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में जो है ये इनकम थी 2468 करोड़ की। और जबकि यहाँ पे अगर बात करी जाए तो प्रीवियस क्वार्टर में जो इनकम थी हालांकि थोड़ी ज़्यादा थी, वहाँ से थोड़ा डिक्लाइन है। और यहाँ पे अगर प्रॉफिट की बात करें 580 करोड़ का जो है कंपनी ने प्रॉफिट जो है पोस्ट किया है, जबकि प्रीवियस ईयर में ये प्रॉफिट था 175 करोड़ का। तो मल्टीफोल्ड प्रॉफिट जो है वहाँ से बढ़ता हुआ दिख रहा है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर से भी जो है प्रॉफिट में कहीं ना कहीं एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस अच्छी खासी जो है आती हुई दिख रही है। <clears throat> अब यहाँ पे अगर बात कर लें F Y twenty one to F Y twenty two कैसी परफॉर्मेंस है, वहाँ भी जो है शानदार परफॉर्मेंस जो है कंपनी ने पोस्ट की है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इनकम 9713 करोड़ से 11,301 करोड़ जो है होती हुई दिखी है। और कहीं ना कहीं आप देखेंगे इनका जो है जो प्रॉफिट है वो भी करीब 60-65% के आसपास जो है प्रॉफिट में भी एक अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। 984 करोड़ से 1616 करोड़ का जो है कंपनी का जो है प्रॉफिट इस बार कंपनी ने पोस्ट किया है। तो बढ़िया इनकम, उम्मीद से जो है ज़्यादा कहीं एक इनकम और प्रॉफिट जो है इनकी अर्निंग्स जो है होती हुई दिख रही है। और इस वाले क्वार्टर में कहीं ना कहीं जो है अच्छी खासी ग्रोथ भी जो है देखने को मिल रही है। तो हर चीज़ की अगर हर एक पैरामीटर पर अगर देखा जाए तो SBI card के जो है बहुत ही दमदार जो है नतीजे आते हुए दिख रहे हैं। एक बार चार्ट पैटर्न भी देख लेते हैं। 830 रुपये के आसपास जो है ये स्टॉक इस समय पर ट्रेड कर रहा है। अगर इसके हाई की अगर बात करी जाए तो लाइफ टाइम का हाई है इसका 1165 का, वहाँ से एक अच्छा खासा स्टॉक करेक्शन में जो है आ भी चुका है। अच्छा खासा करेक्शन जो है आप देख रहे हैं, देखने को आपको जो है मिलेगा। तो यहाँ पे अगर बात करें तो 770 रुपये 780 रुपये के आसपास का जो सपोर्ट है, जो मार्च 2 में अगर देखेंगे वहाँ के आसपास जो है वो सपोर्ट कहीं ना कहीं जो है अब काम करता हुआ दिखेगा। इनकम भी जो है अच्छी खासी काम करती हुई जो है बढ़ती हुई दिख रही है। अर्निंग्स मतलब अच्छी खासी आती हुई दिखी है F Y twenty one to F Y twenty two. तो यहाँ पे कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आने वाले टाइम में कंपनी जो है और अच्छा खासा इंप्रूव करती हुई दिखेगी अपनी सर्विसेज को, अपनी जो है, जो है प्रोडक्ट्स को। तो कहीं ना कहीं F Y twenty three, F Y twenty four में यहाँ से और बेटर परफॉर्मेंस इस कंपनी की आ सकती है। बिल्कुल बाई और इसको जो है होल्ड किया जा सकता है। यहाँ पे जो है 770 या 750 से 770 रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस रख के अपना भी Analysis एक बार लेकिन ज़रूर कर लें, उसके बाद ये स्टॉक को बाई सेल या होल्ड करें। वीडियो अच्छे लगे तो अब लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।